हेलो एवरीवन, और ये है अपनी histology की वीडियो। और आज की इस वीडियो में मैं आपको अपने बॉडी की सारी जनरल histology के स्लाइड्स बताने वाला हूँ और आपको कुछ इस तरीके से ट्रिक भी दूंगा ताकि आप उन सारी स्लाइड को जो है आइडेंटिफाई करो। तो सबसे पहले अपन स्टार्ट करते हैं अपने जनरल histology से, और जनरल histology से अपन स्टार्ट करते हैं अपने सलाइवरी ग्लैंड से। तो टोटल आपको पता होता है कि अपनी बॉडी के अंदर क्या होते हैं, तीन तरीके के सलाइवरी ग्लैंड होते हैं। एक रहता है mucus salivary gland, serous salivary gland और अपना रहता है मिक्स सलाइवरी ग्लैंड। तो अब आप बोलोगे सर अपन ये कैसे पता लगाएं कि अपने सलाइवरी ग्लैंड की histology की स्लाइड है। तो देखो क्या होता है कि अगर अपना म्यूकस सलाइवरी ग्लैंड के अंदर क्या होते हैं, कुछ इस तरीके से अपन को म्यूकस एसिनाई देखने को मिलते हैं। वहीं सीरस ग्लैंड के अंदर कुछ इस तरीके से उनको सीरस एसिनाई देखने को मिलते हैं। तो कभी भी अगर आपको अपने histology के स्लाइड में कुछ इस तरीके से सीरस एसिनाई देखने को मिले या फिर म्यूकस में इस तरीके से म्यूकस एसिनाई देखने को मिले तो आप तुरंत बोल देना कि सर ये जो है अपना सलाइवरी ग्लैंड हो सकता है। फिर बात आती है कि आप ये कैसे आइडेंटिफाई करोगे कि कौन सा सीरस है कौन सा म्यूकस सलाइवरी ग्लैंड है। देखो उसके लिए मैंने कुछ आपके लिए ट्रिक बनाई है। तो क्या रहता है कि आपको जो अपने एसिनाई जो रहते हैं सबसे पहले उनका देखना पड़ता है स्टेन। तो क्या होता है अपने म्यूकस ग्लैंड जो है उसके इतने भी म्यूकस एसिनाई जो रहते हैं वो अपने लाइटली स्टेन होते हैं, और उसके अलावा सीरस के जो एसिनाई होते हैं वो डार्कली स्टेन होते हैं। उसके अलावा फिर आप उसकी न्यूक्लियाई भी देख सकते हैं कि अपने म्यूकस ग्लैंड की जो न्यूक्लियाई है वो फ्लैट होती है, वहीं जो सीरस ग्लैंड की जो न्यूक्लियस होती है वो अपनी ओवल होती हैं। तो अब मैं आपको एक एक करके स्लाइड दिखाता हूँ। तो ये जो पूरी histology की स्लाइड है ये एक्चुअली मैं अपने सीरस सलाइवरी ग्लैंड की histology की स्लाइड है, क्योंकि आप क्लियरली देख पा रहे हो यहाँ पे जो अपने बहुत सारे जो है अपने सीरस एसिनाई प्रेजेंट है, क्योंकि अपने डार्कली स्टेन है और, और इनके अगर आप न्यूक्लियस देखो तो अपनी ओवल न्यूक्लियस है। वहीं अब अपन बात करें अपने म्यूकस ग्लैंड में तो आप क्लियरली देख पा रहे हो कि अपने म्यूकस ग्लैंड के अंदर क्या होता है, इसकी जितनी भी एसिनाई होती है वो लाइट स्टेन होती है, और अगर आप इनकी न्यूक्लियाई देखो तो फ्लैट न्यूक्लियाई है। तो ऊपर इसका डायग्राम है, वहाँ पे आपको उसकी फ्लैट न्यूक्लियाई क्लियर दिख रही होंगी। तो आप कुछ इस तरीके से बड़ा ही ईजिली तरीके से आप स्टेन से पता लगा सकते हो। डार्क स्टेन हो तो अपना सीरस ग्लैंड है, लाइट स्टेन हो तो अपना म्यूकस ग्लैंड है। उसके अलावा कभी अगर आपको अपने histology के स्लाइड में इस तरीके से डार्क स्टेन और लाइट स्टेन अगर दोनों एसिनाई देखने को मिले तो उसका अपन बोलते हैं मिक्स सलाइवरी ग्लैंड। और मिक्स सलाइवरी ग्लैंड क्या होता है, जिसके अंदर सीरस म्यूकस दोनों एसिनाई रहते हैं, उसे अपन बोलते हैं मिक्स सलाइवरी ग्लैंड। तो अब यहाँ पे टोटल देख लो कि जो अपना सबलिंगुअल सलाइवरी ग्लैंड जो होता है ना वो अपना रहता है म्यूकस ग्लैंड। उसके अलावा जो पैरोटिड ग्लैंड जो रहता है वो अपना रहता है सीरस ग्लैंड। उसके अलावा जो सब मैंडिबुलर ग्लैंड जो है वो अपना होता है मिक्स सलाइवरी ग्लैंड। Then अब अपन आ जाते हैं अपने कार्टिलेज के histology के स्लाइड के बारे में। तो सबसे पहले बात आती है कि आप ये कैसे पता लगाओगे कि अपने कार्टिलेज की histology की स्लाइड है। तो देखो उसके लिए तुम्हें सिर्फ दो चीज़ यहाँ पे देखना पड़ेगा। सबसे पहले तुम्हें देखना पड़ेगा मैट्रिक्स। तो कभी भी अगर आपको इस तरीके से अपनी histology के स्लाइड में पूरा मैट्रिक्स अगर आपको देखने को मिले और उस मैट्रिक्स के अंदर अगर आपको ये सेल देखने को मिले, ये सेल जो है अपने कार्टिलेज के सेल है जिसे हम बोलते हैं कॉन्ड्रोसाइट, और कॉन्ड्रोसाइट एक्चुअली में अपना जो है लेक्यूना में रहते हैं। तो कभी भी आपको अपने histology के स्लाइड में इस तरीके से मैट्रिक्स देखने को मिले और उसके अंदर इस तरीके से सेल देखने को मिले तो तुरंत माइंड में क्लिक होना चाहिए कि सर ये अपने कार्टिलेज की histology की स्लाइड हो सकती है। फिर बात आती है कि अपने कार्टिलेज तीन तरीके की होती है, hyaline cartilage, elastic cartilage, fibro cartilage. तो देखो यहाँ पे इनको आइडेंटिफाई करने की ट्रिक ये होती है, सबसे पहले आपको देखना पड़ेगा मैट्रिक्स। तो कभी भी अगर आपका मैट्रिक्स होमोजीनियस हो, अगर आप ये वाली मेरी histology की स्लाइड देखो तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो इसके पीछे जो मैट्रिक्स है वो बिल्कुल होमोजीनियस है। वहीं आप ये वाली histology की स्लाइड देखो, यहाँ पे आप पीछे का मैट्रिक्स देखो, और यहाँ पे मैट्रिक्स पूरा होमोजीनियस नहीं है, यहाँ पे इलास्टिक फाइबर प्रेजेंट है।
तो कभी भी आपको इस तरीके से अगर होमोजीनियस मैट्रिक्स देखने को मिले तो आप तुरंत बोल देना कि सर वो अपने हाइलिन कार्टिलेज है, क्योंकि क्या होता है हाइलिन कार्टिलेज का मैट्रिक्स से बस होमोजीनियस होता है। उसके अलावा अगर आपको हेट्रोजीनियस अगर मैट्रिक्स देखने को मिले तो फिर वो आपकी इलास्टिक कार्टिलेज भी हो सकती है और फाइब्रो कार्टिलेज भी हो सकती है। फिर आपको देखना पड़ता है इसका सेल का अरेंजमेंट। तो देखो जो इलास्टिक कार्टिलेज है उसके अंदर सेल का अरेंजमेंट आपको मैं बताऊं, आप क्लियरली देख पा रहे हो यहाँ पे नीचे की तरफ इनके सेल लार्ज हैं, फिर ऊपर जाते जाते पेरीफेरी में जो जो उनके सेल है उनका साइज छोटा होता जा रहा है। तो कभी आपको अगर इस तरीके का सेल का अरेंजमेंट देखने को मिले तो आप तुरंत बोल देना कि सर वो इलास्टिक कार्टिलेज है। और फाइब्रो कार्टिलेज में कोई भी सेल का वेरिएशन देखने को आपको नहीं मिलता। तो एक बार और मैं सारी आपको स्लाइड बता देता हूँ और ये अच्छी तरीके से देख लो। हाइलिन कार्टिलेज बहुत बार आती है, यहाँ पे होमोजीनियस मैट्रिक्स है और आपको पता है अपने हाइलिन कार्टिलेज जो है वो प्रेजेंट होती है ट्रैकिया में। फिर अपन देखते हैं ये वाली histology की स्लाइड, तो यहाँ पे आप मैट्रिक्स देखो, हमने होमोजीनियस नहीं है, हेट्रोजीनियस मैट्रिक्स है, फिर ठीक है। उसके बाद सेकंड अपनी ट्रिक क्या थी, फिर आपको देखना सेल, सेल के अंदर देखो आप वेरिएशन देखने को मिलेगा, अपने बीच बीच में सेंटर में थोड़े बड़े सेल हैं, ऊपर जाते थे पेरिफेरी में स्मॉल सेल होते जा रहे हैं। तो ये अपनी histology की स्लाइड अपनी होगी इलास्टिक कार्टिलेज की, और ई से ई मिला देना, इलास्टिक कार्टिलेज अपना प्रेजेंट होता है एपिग्लॉटिस में। फिर आप ये वाले histology की स्लाइड देखो, यहाँ पे क्लियरली आपको जो है अपने मैट्रिक्स में हेट्रोजीनियस मैट्रिक्स देखने को मिलेगा, यहाँ पे कोलेजन फाइबर है और यहाँ पे आप सेल देखो, कोई भी यहाँ पे सेल में वेरिएशन नहीं है, ऊपर भी छोटे हैं नीचे भी छोटे हैं। तो इस तरीके से अगर कोई भी सेल में वेरिएशन ना देखने को मिले तो ये जो है अपनी फाइब्रो कार्टिलेज है। और फाइब्रो कार्टिलेज आपको पता है जो अपना इंटरवर्टिब्रल डिस्क जो होती है वहाँ पे भी प्रेजेंट होती है। देखो मैं तुम्हें साथ में एग्जाम्पल्स भी बताता जा रहा हूँ, क्योंकि आपसे एग्जामिनर इसी तरीके से पूछता है कि हाइलिन कार्टिलेज कहाँ प्रेजेंट है या फिर इलास्टिक कार्टिलेज कहाँ प्रेजेंट होती है। तो फिर अपन बात आते हैं अपने मसल के बारे में। तो आपको पता है अपने मसल तीन तरीके की होती है, स्केलेटल मसल होती है, कार्डियक मसल होती है, स्मूथ मसल होती है, ठीक है ना। तो आपको पता है अपनी स्केलेटल मसल जो होती है, तो आपको पता है अपनी स्केलेटल मसल जो होती है वो स्टेडिफाइड होती है, उसके अंदर आपको इस तरीके से स्ट्रेन देखने को मिलते हैं। वह अपन कार्डियक मसल देखें तो वो भी अपनी स्टेडिफाइड होती है, और अपनी स्मूथ मसल, स्मूथ मसल जो होती है वो अपनी स्मूथ होती है, उसमें कोई भी स्टेडिफाइड अपीयरेंस देखने को नहीं मिलता। उसके अलावा मैं आपको यहाँ पे एक एग्जाम्पल भी दिखा देता हूँ, तो आपको क्लियरली दिख पा रहा होगा ये जो मसल आप देख पा रहे हो, तो आप क्लियरली देख पा रहा होगा ये जो अपनी histology की स्लाइड है मसल की histology की स्लाइड है, क्योंकि आपको इस तरीके से पूरा एक मसल का बंडल दिख रहा है। उसके अलावा यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको स्टेडिफाइड अपीयरेंस देखने को मिलेगा। तो कभी भी आपको इस तरीके से स्टेडिफाइड अपीयरेंस देखने को मिले तो तुरंत आप बोल देना कि सर या तो वो स्केलेटल मसल हो सकती है या फिर वो अपनी कार्डियक मसल हो सकती है। तो फिर क्या होता है, दूसरी ट्रिक क्या होती है इनको दोनों को आइडेंटिफाई करने की, वो होता है कि जो कार्डियक मसल जो है ना, याद रखना वो ब्रांच रहती है, अकेली ऐसी मसल अपने बॉडी के अंदर जो ब्रांच है वो कार्डियक मसल है। तो मैं आपको दिखा भी देता हूँ, तो आपको पूरा दिख पा रहा होगा ये अपने histology की स्लाइड जो है अपने कार्डियक मसल की है। और यहाँ पे आप देखो बहुत सारी आपको ब्रांच देखने को मिलेगी, एक से दूसरी ब्रांच। तो इस तरीके से अगर कभी आपको ब्रांच अपीयरेंस देखने को मिले तो आप तुरंत बोल देना कि सर अपनी कार्डियक मसल है, अपनी हार्ट की मसल है। उसके अलावा यहाँ पे एक और कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या होता है कि अपना यहाँ पे मसल बंडल के बीच में आपको एक इंटरकलेक्टेड डिस्क देखने को मिलती है। ये आपको छोटी सी यहाँ पे दिखाई दे रही होगी इंटरकलेक्टेड डिस्क। उसके अलावा आप इसकी न्यूक्लियाई देख के भी पता लगा सकते हो, क्योंकि अपने स्केलेटल मसल की न्यूक्लियाई इलोंगेटेड होती है और अपनी कार्डियक मसल की जो न्यूक्लियाई है बिग होती है और सेंटर में होती है। वहीं स्मूथ मसल की न्यूक्लियाई देखें तो वो स्पिंडल शेप की होंगी।
तो मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। तो ये ऊपर वाला आप देखो, यहाँ पे स्टेडिफाइड अपीयरेंस है। उसके अलावा यहाँ पे कोई भी ब्रांच नहीं है मसल में। और इसकी न्यूक्लियाई आप देखो, अपनी इलोंगेटेड न्यूक्लियाई है और बिल्कुल पेरीफेरी में है, तो अपनी स्केलेटल मसल है। फिर आप कार्डियक मसल की देखो तो इनकी न्यूक्लियाई देखो थोड़ी बिग होती है और बिल्कुल सेंटर में प्रेजेंट होती है। फिर लास्ट में आपको दिखाता हूँ स्मूथ मसल, तो यहाँ पे बिल्कुल कोई भी स्टेडिफाइड अपीयरेंस नहीं है, तो ये अपनी स्मूथ मसल है। उसके अलावा इसकी न्यूक्लियाई देखो, इसकी न्यूक्लियाई स्पिंडल शेप की है। फिर अपन बात करते हैं अपने बोन के बारे में। देखो बोन तो बड़े ही आराम से पता लगा लोगे। ये जो अपनी histology स्लाइड है, बोन का histology स्लाइड है, और ये जो है अपना लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन है बोन का। अच्छे से देख लो क्योंकि बोन कुछ इसी तरीके से आपको दिखाई देती है। फिर अपन आते हैं आर्टरी और वेन को पता करने के बारे में। तो देखो कभी भी आपको अगर अपने histology के स्लाइड में इस तरीके से दो सर्कल टाइप के देखने को मिले तो आप तुरंत समझ जाना तो वो आर्टरी है या फिर वो वेन है। अब फिर मैं आपको बताता हूँ अपना जो वेसल होता है ना, आपको ये कैसे पता लगाना है कि आर्टरी और वेन की histology की स्लाइड है। सबसे पहली ट्रिक ये है कि आपको पूरे सर्कल देखने को मिलेंगे। उसके अलावा उन सर्कल में आपको बिल्कुल तीन लेयर देखने को मिलेगी, आउटर लेयर एडवेंटिशिया, बीच वाली ट्यूनिका मीडिया और अंदर वाली ट्यूनिका इंटिमा। अगर आप देखो आपको क्लियरली यहाँ पे तीन लेयर देखने को मिल रही है। उसके अलावा फिर अपन बात करते हैं किस तरीके से आपको उनको डिफ्रेंशिएट करना है। तो देखो क्या होता है, जो आर्टरी जो है उसमें क्या होता है, उसकी ट्यूनिका मीडिया वाली लेयर बहुत थिक होती है, बड़ी रहती है। वहीं वेन के अंदर इसकी आउटर लेयर ट्यूनिका एडवेंटिशिया वाली लेयर बहुत थिक होती है। मैं अगर आपकी ये वाले histology की स्लाइड दिखाऊं तो आप देख पा रहे हो आर्टरी के अंदर क्या इसकी बीच वाली लेयर ज़्यादा थिक है। वहीं अगर बात करें वेन में तो वेन में इसकी बीच वाली लेयर जो है ना अब ज़्यादा थिक नहीं है, इसकी आउटर लेयर ज़्यादा थिक होती है। उसके अलावा दूसरा इसको आइडेंटिफाई करने की ट्रिक होती है, इसके अलावा ल्यूमन देख सकते हो, वेन का ल्यूमन अगर आप देखो आर्टरी के, देन इसका दूसरा आइडेंटिफाई देन इसका दूसरा मैं आइडेंटिफाई करने का ट्रिक बताऊं तो देखो आप ना ट्यूनिका इंटीमा से भी आप कर सकते हो। क्या होता है अपनी आर्टरी के अंदर ट्यूनिका इंटीमा बहुत ही क्लियरली विजिबल होती है, आप देख पा रहे हो। तो अपने आर्टरी के अंदर आपको अंदर वाली लेयर बिल्कुल आप देख पा रहे होगे, आप बिल्कुल उसको आइडेंटिफाई कर पा रहे होंगे। वहीं वेन के अंदर अपन उसकी ट्यूनिका इंटीमा जो है उसको आइडेंटिफाई नहीं करते क्योंकि ज़्यादा क्लियरली ये दिखाई नहीं दे, देती। तो कुछ इस तरीके से आपको ना आर्टरी और वेन में आप जो है अपने डिफ्रेंशिएट कर सकते हो और आपसे एग्जामिनर जो है पूछ भी सकता है कि आपने किस तरीके से आर्टरी और वेन में पता करा, तो इसके सारे ये डिफ्रेंशिएशन है। देन फिर अपन बात करते हैं अपने लिम्फेटिक सिस्टम के बारे में। तो देखो लिम्फेटिक सिस्टम में आपको पता है उनको चार यहाँ पे स्लाइड पढ़ना है, एक अपने लिम्फ नोड की, स्प्लीन की, थाई, थाइमस की, उसके अलावा अपने टॉन्सिल की। तो सबसे पहले आपको ये कैसे पता चलेगा कि ये जो अपने लिम्फेटिक सिस्टम की histology की स्लाइड है। तो देखो उसके अंदर क्या होता है, तो कभी भी आपको अगर इस तरीके से अपना लिम्फेटिक फॉलिकल अगर आपको देखने को मिले अपनी histology की स्लाइड में, तो आप तुरंत बोल देना कि सर ये लिम्फेटिक सिस्टम की है। अब आप बोलोगे सर अपन ये लिम्फेटिक फॉलिकल कैसे देखते हैं, तो याद रखना आपको सर्कल में बहुत सारा वॉयलेट कलर देखने को मिलेगा, तो वो अपना लिम्फेटिक फॉलिकल है। और जो प्राइमरी वाली जो रहती है ना उसके अंदर बीच में जर्मिनल सेंटर नहीं रहता। तो लिम्फेटिक फॉलिकल भी दो तरीके के होते हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी के अंदर पूरे सर्कल में आपको वॉयलेट कलर से देखने को मिलेगा, वहीं सेकेंडरी के अंदर यहाँ पे बीच में एक सेंटर देखने को मिलता है, उसको हम बोलते हैं जर्मिनल सेंटर। और फिर क्या होता है, इन लिम्फेटिक फॉलिकल की लोकेशन के आधार पर अपन अब आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन सा अपना जो है लिम्फ नोड है, कौन सा अपना स्प्लीन है। तो इसको अगर मैं आपको दिखाऊं अब ये वाली histology की स्लाइड देखो, यहाँ पे आपको क्लियरली बहुत सारा सर्कल में वॉयलेट कलर आपको दिख रहा होगा। तो ये तो ये जो है ये तो ये जो है ये अपना है लिम्फेटिक फॉलिकल। और यहाँ पे आप देखो इसका लिम्फेटिक फॉलिकल जो है ना आउटर साइड में प्रेजेंट है, अपने कॉर्टेक्स में, इनर मेड्यूला में प्रेजेंट नहीं है। तो कभी भी अगर आपका लिम्फेटिक फॉलिकल इस तरीके से आउटर कॉर्टेक्स और इनर मेड्यूला में प्रेजेंट हो तो इस तरीके का अपना लिम्फेटिक फॉलिकल का अरेंजमेंट जो है वो सिर्फ आपको लिम्फ नोड में देखने को मिलता है। इस तरीके से याद कर लेना कि लिम्फ नोड का आपको कैसे आइडेंटिफाई करना है कि कभी भी आपको अगर लिम्फेटिक फॉलिकल आउटर कॉर्टेक्स में देखने को मिले तो वो अपने लिम्फ नोड की होती है histological स्लाइड। उसके अलावा इसके इनर कॉर्टेक्स में आपको कुछ मेडुलरी कॉर्ड देखने को मिलती है। और आपसे एग्जाम्पल पूछता है कि मेडुलरी कॉर्ड किस किससे बनती है, तो याद रखना वो जो मेडुलरी कॉर्ड जो है वो अपने लिम्फोसाइट से बनती है, बी लिम्फोसाइट और प्लाज्मा सेल्स है। मैं आपको histology स्लाइड में दिखा देता हूँ। तो ये अपना मेडुला है और उसके अंदर ये जो आप देख रहे हो ना ये स्ट्रक्चर, ये एक्चुअली में अपना होता है मेडुलरी कॉर्ड। फिर मैं आता हूँ स्प्लीन के बारे में। तो कभी भी अगर आपको अपने लिम्फेटिक फॉलिकल याद रखना पूरी histology स्लाइड में देखें, मतलब यहाँ पे अपने लिम्फ नोड में तो आउटर कॉर्टेक्स में देखने को मिल रहा था, ले, लेकिन स्प्लीन में क्या होता है ना अपने लिम्फेटिक फॉलिकल पूरे में आपको देखने को मिलते हैं, कॉर्टेक्स मेडुला यहाँ पे कोई भी डिफरेंशिएशन नहीं होता। मैं आपको histology की स्लाइड दिखा भी देता हूँ। तो अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको बहुत सारे लिम्फेटिक फॉलिकल देखने को मिल रहे होंगे और ये पूरी histology की स्लाइड में आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे कॉर्टेक्स और मेडुला जो है डिफरेंशिएट नहीं है। तो कभी भी अगर इस तरीके से आपको अरेंजमेंट दिखे अपने लिम्फेटिक फॉलिकल का, तो आप तुरंत बोल देना कि सर वो अपने स्प्लीन के लिम्फेटिक फॉलिकल है। फिर स्प्लीन में क्या करते हैं, वो क्या करते हैं अपने पूरे स्प्लीन के को दो पल्प में डिवाइड कर देते हैं, एक वाइट पल्प और एक रेड पल्प। तो देखो वाइट पल्प का मतलब होता है जो अपने लिम्फेटिक फॉलिकल है ना वो उसी को वाइट पल्प बोलते हैं। और यहाँ पे लिम्फेटिक फॉलिकल जो है वो सेकेंडरी लिम्फेटिक फॉलिकल रहता है, मतलब यहाँ पे जर्मिनल सेंटर होता है। उसके अलावा इसके लिम्फेटिक फॉलिकल में एक आर्टरी भी प्रेजेंट होती है, उसको हम बोलते हैं सेंट्रल आर्टरी। वहीं लिम्फेटिक फॉलिकल के अलावा जितना भी अपना स्प्लीन में अदर पार्ट जो है अपने इसकी histology स्लाइड में, उसे हम बोलते हैं रेड पल्प। और रेड पल्प मेनली जो होता है ना वस्कुलर टिश्यू से ही बनते हैं। मैं आपको दिखा भी देता हूँ। तो ये अपने पूरे स्प्लीन की histology की स्लाइड है। यहाँ पे आप देखो ये अपने लिम्फेटिक फॉलिकल है, ये इन्हीं लिम्फेटिक फॉलिकल को इनने बोला है वाइट पल्प। उसके बाहर जितना भी अपना एरिया है उसे अपन बोलते हैं रेड पल्प। फिर मैं एक लिम्फेटिक फॉलिकल को आपको एनलार्ज करके दिखाता हूँ जूम में, तो आपको कुछ इस तरीके से पूरे लिम्फेटिक फॉलिकल देखने को मिलेगा। और उसके बीच में आप देख पा रहे हो यहाँ पे प्रेजेंट है जर्मिनल सेंटर। उसके अलावा मैंने आपको बताया था इसके लिम्फेटिक फॉलिकल में एक आर्टरी भी होती है। तो अब नीचे की तरफ देखो यहाँ प्रेजेंट होती है अपने सेंट्रल आर्टरी। देखो इसका नाम है सेंट्रल आर्टरी बट वो प्रेजेंट है अपने पेरीफेरी में, ठीक है। फिर अपन बात करते हैं अपने थाइमस के बारे में, किस तरीके से आप थाइमस पता लगाओगे। तो क्या होता है ना, अगर आपको अपने histology के स्लाइड में कुछ इस तरीके से लोब्स देखने को मिले, ये देखो ये एक लोब है, ये दूसरा लोब है, अब तुरंत बोल देना कि सर वो अपने थाइमस की histology की स्लाइड है। क्योंकि क्या होता है ना, आप क्लियर देख पा रहे हो ये अपना एक लोब में आप देखो उसके आउटर कॉर्टेक्स में अगर आप देखो तो यहाँ पे लिम्फ नोड प्रेजेंट है, इनर मेडुला में कोई भी लिम्फ नोड प्रेजेंट नहीं है। तो कभी भी अगर आपको इस तरीके से एक लो, लोब्स में अगर आपको histology की स्लाइड दिखे और उसके एक लोब में अगर आपको आउटर कॉर्टेक्स में अगर लिम्फेटिक फॉलिकल देखने को मिले, इनर मेडुला में नहीं देखने को मिले, तो आप तुरंत बोल देना कि सर वो अपना थाइमस है। और थाइमस की histology की स्लाइड आप अच्छे से देख लो, कुछ इस तरीके से देखने को मिलती है। उसके अलावा इसके आउटर कॉर्टेक्स में तो अपन को मिल गया लिम्फेटिक फॉलिकल है। उसके इनर मेडुला में एक और चीज देखने को मिलता है जिसे हम बोलते हैं हेजल्स कार्पसल। ये आप देख पा रहे हो कुछ इस तरीके से दिखाई देता है।
और याद रखना है हेजल्स कार्पसल जो है ना आपका एमसीक्यू में भी आ सकता है, कहाँ देखने को मिलता है, तो ये अपन को देखने को मिलता है मेनली अपने मेनली अपन देखने को मिलता है थाइमस में। फिर अपन बात करते हैं टॉन्सिल के बारे में। तो आपको पता है टॉन्सिल के अंदर क्या होता है, एक क्रिप्ट्स प्रेजेंट होती है। तो क्या रहता है इसके अंदर कभी भी अगर आपको लिम्फेटिक फॉलिकल इस तरीके से क्रिप्ट्स के जस्ट साइड में देखने को मिले, कि आप देख पा रहे हो बहुत सारे लिम्फेटिक फॉलिकल एक क्रिप्ट्स के साइड में देखने को मिल रहे हैं, तो आप तुरंत समझ जाना कि अपने टॉन्सिल है। टॉन्सिल में भी कौन से टॉन्सिल अपन देख रहे हैं, अपन देख रहे हैं पैलेटाइन टॉन्सिल। तो ये जो है मेरी पूरी पार्ट वन वीडियो है जिसके अंदर मैंने आपको बहुत मेन मेन अपने सारे histology के स्लाइड बता दी। देन इसका एक पार्ट टू वीडियो भी है जिसके अंदर और ज़्यादा अपन मेन histology के स्लाइड देखने वाले हैं, मेनली अपन जीआईटी के histology के स्लाइड और रेस्ट अपने सिस्टमिक histology के स्लाइड देखने वाले हैं। और उस वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, वो वाली वीडियो आप बिल्कुल मिस मत करना, क्योंकि मैं इसी तरीके से आपको और ट्रिक्स बताने वाला हूँ ताकि आप अदर सिस्टम की histology की स्लाइड आइडेंटिफाई कर लो। वीडियो हेल्प आएगी तो वीडियो को लाइक करना और इसके पार्ट टू की वीडियो का लिंक आपको ऊपर मिल जाएगा, तो वो वाली वीडियो भी मिस आप मत करना।